हेलो वर्बन वेलकम टू फामिसी क्लासिस में हूं विशाल आज हम पढ़ेंगे अप्टिकल प्रपर्टीज और कोलोडल डिस्पर्जन तो क्या होता है पार्टिकल साइज रेंज वन नैनोमीटर से जिरो पॉइंट फाइब माइक्रो मीटर तक की रेंज की पार्टिकल्स को अग्या दया से धिन की खेंटने की और क्योता है एक doin रहुता है तो कौलोडल प्रटिकलंस लाइड के साथ में इंटरेक्शन है तो वह उसकी तो कम सी इंप्टिकल प्रोपर्टिकल्स में एक होता है और दूसरा होता है लाइड स्कैटरिंग या स्कैरिंग तो हम देखते है कि टींडल एफेक्ट होतायए अब यदी हम बात करें हैं अप्तिकल प्रॉपर्टी को मेजर्मेंट से हमको फार्मसोटिकल उसमें ध्यों मेन थे सकते हैंने तो एक से न कोनिके चांद होता क्या है जब लाइट जब लाइट को जब हम ज्को उपास करते हैं तो ज्में पांथ million क कर होता है जबidden तरीकर इन गणा के वाप तरीके बना तो इसको तिंडल दी बूलते हैं तो इस तरीके से हैं की प्रॉपर्टी होती जैसे कि हम देखा है कि हम जब जो रोशंदान से लाइट आती है दिए हम हारे हाथ में पढ़ते हैं तो वो एरिया रायड दिखाई देने लगता है क्योंकि हमारा ब्लट जो सॉलिशन होता है B외ल का ऑडली स्कैटरिंग के था फिर दान ने पर faltee बात के ने होती है कि जब massage कि पार्टिकल सी पार्टिकल स्कैटर कर देतें तो इसका मेकेनिism एक संक्या जेख निया है дो मेकनिसम होते है इसके एक तो पहला यह कि जब पार्टीकल से लाइट पार्टिकल में स्ट्राइक्ट करती है तो जैसी एक पार्टिकल में भीकडार को होने से एक डायपॉल फॉर मैं वह क्या करते हैं कि आपका एक wavelength को release करते हैं जो कि all direction में आपका split होती है जिसको कि हम क्या मुलते है scattering light का scatter होना दूसरा reason यह होता है कि इनमें जो refractive index का vary होना difference होने कारण particles जो है colloidal range में अलाग-अलाग size के colloidal range में ही उसमें होते है range में होते हैं different vary करते है density में तो density difference होने कारण जो light जो है आपका different direction में scatter हो जाती है तो light scattering अब यदि हमको optical property को measure करना है तो हमारे पास में microscopy method है और दूसरे spectroscopy है तो turbidity method microscopy method में हम मारे पास में light microscopy ultra microscopy और electron microscopy 3 methods है light microscopy या simple optical microscopy से colloidal particles का detection नहीं किया जा सकता है तो ultra microscopy जिसको कि हम dark field microscopy बोलते हैं इससे हम करते हैं तो यदि हम बात करें तो हम इसमें observe करते हैं टिंडल effect को observe करते हैं तो इसका यदि हम देखें कि working principle या इसका instrumentation देखें तो light source जो होती है डाक background होने कारण इसको microscope जो कि यहां इसके perpendicular लगा हुआ होता है इससे हम देख सकते हैं और इसके तुरू हम जीटा potential को measure कर लेते हैं ultra microscopy से ultra microscopy से ज्यादा effective technique होती electron microscopy electron microscopy में जो light source के तौर पर हम क्या यूज करते हैं highly energetic electron beam का यूज करते हैं जो कि क्या करते हैं जिससे कि हम electron microscopy से particles का उनका colloidal range के size shape और उसका structure भी find out कर सकते हैं और उनका photographic status भी देख सकते हैं फिर हम बात करते हैं termidity method में तो हम इसमें concentration और molecular weight of colloidal dispersion को measure कर सकते हैं तो इसमें दो method होती है ध्यान में रखना है और sample से पढ़ने के बाद में यह transmitted होती transmitted light तो spectrophotometer में यह spectrophotometry में हम transmitted light की intensity को measure कर लेते हैं और यह lyophobic colloid के लिए major concentration measure करने के लिए important होती spectrophotometer में ध्यान रखना competitive exam में यह question कुछ से सकता है फिर nephilometer में क्या करते हैं कि जो light आपकी transmitted होती है उसको ना measure करके हम scattered light को measure कर लेते हैं और live philic colloid का concentration हम इसमें find out कर सकते हैं तो यदि हम देखें spectrophotometer को हम इस तरीक से formula में भी पता सकते हैं turbidity को determine concentration को determine करने के लिए i upon i0 is equal to tau and L तो यह क्या होता है i incident light की intensity और transmitted light की intensity tau जो है आपका turbidity को indicate करता है और L जो है जो आपका sample cell का path length है उसको centimeter में इसको denote करते हैं तो यह आपका optical properties of colloidal dispersion के बारे में आप यह बता सकते हैं competitive exam में उचाता सकते हैं कि colloidal property कौन-कौन जी हो थी तो tindal effect और light scattering microscopy में आप ultra microscopy dark field microscopy बिद्ध कर्दा सकते हैं and all the best